ओम चंद्र देवाय नमः। दोस्तों, फाल्गुन पूर्णिमा पर लगने जा रहा है साल का पहला चंद्र ग्रहण। दोस्तों, साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण होली के दिन 25 मार्च को लगेगा और अगर इस दिन आप गाय को चुपचाप ये एक चीज खिला देते हैं तो तुरंत आपकी सभी मनोकामना पूरी हो जाएगी और आपके घर में इतना रुपया पैसा बरसेगा कि जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। दोस्तों, कहने का तात्पर्य ये है कि इस बार इस दुर्लभ संयोग में गाय से जुड़ा ये अचूक उपाय आपको धनवान बनाने के साथ साथ आपके घर की सारी तकलीफों को भी दूर कर देगा, चाहे वो आपकी पुरानी बीमारी हो या बुरी से बुरी नजर। इस एकमात्र उपाय से आपके सभी पितृदोष, नजर दोष और सभी शत्रुओं का भी नाश हो जाएगा। बस आपको सच्चे मन से श्री हरि विष्णु का नाम लेते हुए इस उपाय को बिना बताए चुपचाप करना होगा। और दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में हमेशा बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में जय श्री हरि विष्णु जय माँ लक्ष्मी लिखना ना भूले। दोस्तों, साल 2024 का पहला चंद्रग्रहण 25 मार्च को लगने जा रहा है। इस बार चंद्रग्रहण और होली दोनों ही एक साथ रहेंगे, यानी होली पर चंद्रग्रहण का साया रहेगा। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार होली पर चंद्रग्रहण 100 साल बाद फिर से लगेगा। 25 मार्च को चंद्रग्रहण सुबह दस बजकर तेईस मिनट से शुरू होकर दोपहर तीन बजकर दो मिनट तक रहेगा। इससे पहले होली और चंद्रग्रहण दोनों ही साल 1924 में लगे थे। साल का ये पहला चंद्रग्रहण एक उपछाया चंद्रग्रहण होगा जो करीब चार घंटे के आसपास तक रहेगा। दोस्तों, चंद्रग्रहण एक प्राकृतिक घटना है जिसमें पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच से गुजरती है। ऐसे में हमें चंद्रमा की सतह पर छाया देखने को मिलती है। आपको ये भी बता दें कि यह घटना केवल पूर्णिमा के दौरान ही घटित हो सकती है। इसके साथ ही 25 मार्च को सूर्य राहु मीन में और शुक्र मंगल और शनि कुंभ राशि में विराजमान होंगे। ग्रह नक्षत्रों की शुभ स्थिति से कई लोग लाभान्वित होंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि फाल्गुन पूर्णिमा पर साल का पहला चंद्रग्रहण लग रहा है। तो फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की पूर्णिमा तिथि 24 मार्च को सुबह नौ बजकर चौवन मिनट पर शुरू होगी। इस तिथि की समाप्ति 25 मार्च को दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर होगी। ऐसे में फाल्गुन पूर्णिमा का व्रत 24 मार्च को रखा जाएगा, क्योंकि पूर्णिमा का व्रत पूर्णिमा तिथि में चंद्रोदय वाले दिन रखते हैं, जबकि फाल्गुन पूर्णिमा का स्नान और दान 25 मार्च को होगा। पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में स्नान लक्ष्मी नारायण की पूजा का विशेष महत्व है, लेकिन फाल्गुन पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहण का साया रहेगा तो चंद्रग्रहण को अशुभ काल माना जाता है। इस दौरान पूजा पाठ तीर्थ स्थान नहीं किए जाते। ऐसे में फाल्गुन पूर्णिमा पर स्नान दान करना श्रेष्ठ हो। तो दोस्तों, अगर हिंदू धर्म की माने तो ऐसी मान्यता है कि गाय की सेवा अगर निस्वार्थ भाव से की जाए तो घर में लक्ष्मी का वास होता है। दोस्तों, वैसे तो युगों से चला आ रहा है कि गाय को हम कुछ ना कुछ जरूर खिलाते हैं। गाय को सनातन धर्म में लक्ष्मी स्वरूप भी माना गया है। कहा जाता है कि गाय की सेवा करने से घर परिवार सुखी और संपन्न रहता है। जिस घर में गाय की सेवा निस्वार्थ भाव से होती है उस घर में लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा बनी रहती है। और जिस घर में गाय की सेवा नहीं होती है, अचानक से किसी भी प्रकार की वहां पर विघ्न बाधाएं आती रहती है। वैसे तो कुछ लोग शहरों में भी रहते हैं, महानगरों में भी रहते हैं, तो वहां पर गाय पालना संभव नहीं होता, लेकिन गाय को वहां पर भी रोटी जरूर खिलाई जाती है। लेकिन कई बार गाय को खिलाने में कुछ भूल हो जाती है तो कौन सी वो तीन चीजें जो गाय को नहीं खिलानी चाहिए, आज हम आपको इस वीडियो में साझा करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक विनती है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों गाय के अंदर सभी देवी देवताओं का निवास माना जाता है। तो आप सुबह जो पहली रोटी बनाते हैं वो अगर गाय को खिलाते हैं तो सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। गाय को गुरु के साथ जोड़ा गया है, यानी गुरु ग्रह के साथ, बृहस्पति ग्रह के साथ। इसलिए गुरुवार के दिन गाय को रोटी पर एक चुटकी हल्दी डालकर खिलाएं तो सुख संपत्ति, धन ऐश्वर्य बढ़ता है। दुष्ट ग्रह शांत हो जाते हैं। जो लोग मानसिक रूप से परेशान है वो गाय को रोटी पर थोड़ा सा गुड़ रखकर खिलाएं तो सकारात्मक ऊर्जा आती है, टेंशन खत्म होती है, स्वास्थ्य अच्छा रहता है। और अगर आपको लगता है कि आपके सभी ग्रह खराब हैं तो ऐसे में गाय को पहली रोटी रोज खिलाएं, सभी ग्रह धीरे धीरे शुभ हो जाएंगे। कभी भी जीवन में लंबे समय से कोई Shubh Mangal कार्य नहीं हो रहे हैं तब ऐसे में आप गाय को रोटी खिलाएं, गाय के मस्तक को छूकर अपनी मन्नत कहें, प्रणाम करें, पैर छुएं तो आपकी मन्नत जरूर पूरी होगी। तो दोस्तों ये था गाय को कि आपको क्या खिलाना चाहिए उसके बारे में, लेकिन गाय को क्या नहीं खिलाना चाहिए अब हम आपको वो भी बता देते हैं। दोस्तों गाय को रोटी तो हर कोई खिलाता है, अब ये रोटी बासी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, यानी कि जो एक दिन पहले की बनी रोटी होती है और आप जो दूसरे दिन सुबह सुबह खिला देते हैं वो नहीं खिलानी चाहिए। कई बार आप रोटी बना लेते हैं और उस दिन गाय मिलती नहीं है तो रोटी रखी रह जाती है, फिर वो अगले दिन गाय को खिलाने से गाय का अपमान माना जाता है, वो रोटी बासी कहलाती है। इसलिए गाय को एक दिन पहले बनी हुई बची हुई रोटी कभी नहीं खिलानी चाहिए। सड़ी गली चीजें, खराब चीजें गाय को कभी नहीं खिलानी चाहिए, इससे घर में परेशानी आती है। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपनी आदत को बदल दीजिए, इससे घर में तकलीफें आती हैं। गाय को हरा चारा तो हर कोई खिलाता है। हरा चारा आप खिलाते समय एक बात का ध्यान रखें, गाय को सबसे ज्यादा पीपल का पत्ता लोग खिलाते हैं, पर पीपल का पत्ता आप खुद से तोड़कर मत खिलाना। दूसरी बात, आप घर में सब्जी लाते हैं तो साग आ जाता है, तो उसमें जो अच्छी चीजें होती हैं वो आप तोड़कर रख लेते हैं और बचा कुचा गाय को खिला देते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। आप जो देंगे गाय वो खा लेगी, लेकिन थोड़ी सी कुछ अच्छी चीजें मिलाकर गाय को खिला दीजिए तो ज्यादा फायदा होगा। गाय को दूध नहीं पिलाना चाहिए। आप दही चावल खिला सकते हैं, लेकिन दूध ताजा हो या बचा हुआ, परंतु गाय को भूल कर भी मत पिलाना। तो ये तीन चीजें गाय को कभी नहीं खिलानी चाहिए। एक तो बची कुची रोटी नहीं खिलानी चाहिए, कोई भी अनाज बच जाए तो उसे दूसरे दिन गाय को नहीं खिलाना चाहिए, जैसे बासी चावल, बासी बची कुटी रोटी। और अगर आप चारा खिलाते हैं तो सड़ा गला मत खिलाइए, और अगर खिलाते हैं तो उसके साथ कुछ अच्छी चीजें मिला लें, और गाय को दूध भी नहीं पिलाना चाहिए। तो ये चीजें गाय को बिल्कुल नहीं खिलानी चाहिए, नहीं तो घर में गरीबी आती है, माता लक्ष्मी आपके घर में वास करना छोड़ देती। दोस्तों चौरासी लाख योनियों के सफर करके आत्मा अंतिम योनि में गाय के रूप में धारण करती है। गाय लाखों योनियों का वो पड़ाव है जहां आत्मा विश्राम करके आगे की यात्रा शुरू करती है। दोस्तों गाय का कोई अपशगुन नहीं होता। जिस भूभाग पर मकान बनाना तो वहां पर अगर आप पंद्रह दिन के लिए गाय और गाय का बछड़ा बांध देते हैं तो वो जगह पवित्र हो जाती है। ऐसी जमीन से बहुत सारी असुर शक्तियों का नाश हो जाता है, क्योंकि गाय में सकारात्मक ऊर्जा का भंडार माना गया है। दोस्तों गाय का मार्ग रोकना, अगर आप कहीं भी जा रहे हैं और गाय माता आपका मार्ग रोक दे तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। गाय और बछड़े का दर्शन एक साथ आपको हो जाए तो आपकी सफलता का प्रतीक माना जाता है। अगर आपके घर के आसपास गाय घूमती रहती है तो इसका मतलब है कि आपके घर में काफी सारे संकट अपने आप ही दूर होने वाले हैं और सुख समृद्धि पूर्वक जीवन आपको मिलता है। गाय के समीप अगर आप जाते हैं तो कई संक्रामक रोग, कफ, सर्दी, खांसी, जुकाम आदि आश्चर्यजनक रूप से अपने आप ही बिना दवाइयों के ही नाश हो जाते हैं। अगर आपको गाय अचानक से पूंछ मार देती है तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है और काली चितकबरी गाय का ऐसा करना और भी ज्यादा शुभ माना गया है। पंचगव्य जो होते हैं वो कई रोगों के लिए लाभदायक है। पंचगव्य क्या होते हैं? गाय के दूध, दही, घी, मूत्र और गोबर, इन सभी को शरीर के रोग निरोधक क्षमता को बढ़ाकर रोगों को दूर करने वाला माना गया है। ऐसा कोई रोग नहीं है जिसका इलाज पंचगव्य से नहीं किया जा सकता। दोस्तों, आज के समय में लोग गाय माता की पूजा करने के बजाय उनका सही उपयोग करने के बजाय उनको काट कर मारकर खाना पसंद करते हैं। शायद ये सुनकर आपको बुरा तो जरूर लगेगा, पर ये सच है। और गाय को रोटी देने से न केवल सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है बल्कि बरकत होने लगती है। अगर आप गाय को पाल सके तो अच्छी बात है, लेकिन आज के मॉडल युग में जहां लोगों को शायद खुद के घर में रहने की जगह नहीं है, ऐसे में गाय को रहना थोड़ा कठिन है और महंगा हो सकता है। ऐसे में आप गाय को रोटी तो दे ही सकते हैं, कम से कम रोटी देकर आप सुख समृद्धि को प्राप्त कर सकते हैं। आपके घर में बरकत होने लगती है। हमारे बुजुर्ग हमेशा कहते आए हैं कि गाय को रोटी खिलाना चाहिए, लेकिन समय के चलते गाय की सेवा हर कोई नहीं कर पाता। कम से कम रोटी तो आप खिला ही सकते हैं। अगर रोटी भी नहीं खिला सकते तो जैसे काफी सारे जो हमारे भाई बहन विदेशों में रहते हैं तो उनको गाय नहीं मिलती है, वो पूछते हैं कि हम कैसे गौ सेवा करें। आप ऐसा कर सकते हैं कि आप गाय के नाम के पैसे निकालते जाइए और फिर आप चाहें तो कभी इंडिया आए तो आप गौशाला में दान दे दें, या फिर आप चाहें तो वहीं पर किसी गरीब को गाय के नाम की रोटियां खिला दें, और फिर किसी भी अनाथ आश्रम में चले जाएं, किसी वृद्ध आश्रम में चले जाएं, किसी भी दूसरे सफेद पशु को आप भोजन कराएं, यह भी आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। कम से कम रोटी जरूर खिलाइए। दोस्तों, हमारे देश में कई जगह देखा गया है कि और कई लोगों का प्रश्न आता है कि हम झूठी रोटी गाय को खिलाते हैं, क्या ये सही है या गलत है? हम झूठा खाना, बचा हुआ खाना गाय को खिलाते हैं, यानी कि जो बच जाता है वो गाय के हवाले कर दिया जाता है। तो आपको बता दें दोस्तों, रामायण काल में गाय माता को एक श्राप मिला था, उसी वजह से आज उनके साथ ऐसा हो रहा है। उसी श्राप की वजह से गौ माता में देवी देवताओं का वास होने के बाद भी उनको झूठा खाना पड़ता है। यहाँ तक कि गाय पॉलिथीन भी खाती है, हालांकि ये किसी लिहाज से सही नहीं है। आपको बता दें, वाल्मीकि रामायण में सीता द्वारा पिंडदान देकर दशरथ की आत्मा को मोक्ष मिलने का संदर्भ आता है। जो लोग जानते होंगे वो जानते हैं कि वनवास के दौरान भगवान राम, लक्ष्मण और सीता मां पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध करने के लिए गया धाम पहुंचे। वहां श्राद्ध कर्म करने के लिए जरूरी सामग्री जुटाने राम और लक्ष्मण तो चले गए और सामान लेकर नहीं आए। इधर दोपहर हो गई, पिंडदान का समय निकलता जा रहा था। सीता माँ घबराने लगी, तभी दशरथ की आत्मा ने पिंडदान की मांग कर दी। अब गया जी के आगे फाल्गुन नदी पर अकेली सीता जी मुश्किल में पड़ गई। उन्होंने फाल्गुन नदी के साथ वट वृक्ष, केतकी के फूल और गाय को साक्षी मानकर बालू का पिंड बनाया और स्वर्गीय राजा दशरथ अपने ससुर को नियमित पिंडदान कर दिया। थोड़ी देर में जब भगवान राम और लक्ष्मण लौटे तो उन्होंने कहा कि समय निकल जाने के कारण मैंने पिंडदान कर दिया, बिना सामग्री के पिंडदान कैसे हो सकता है।
इसलिए राम जी ने सीता माँ से इसका प्रमाण मांगा। तब सीता माँ ने कहा कि जो फाल्गुन नदी के रेत है, केतकी के फूल है, गाय और वट वृक्ष है, जो मेरे द्वारा किए गए श्राद्ध कर्म की गवाही दे सकते हैं। इतने में फाल्गुन नदी और गाय और केतकी के फूल तीनों इस बात को मुकर गए और उन्होंने कहा, सीता माँ झूठ बोल रही है, सिर्फ वट वृक्ष ने सही बात कही। तब सीता जी ने दशरथ का ध्यान करते हुए उनसे ही गवाही देने की प्रार्थना करी। दशरथ जी ने सीता माँ की प्रार्थना का स्वीकार करके घोषणा की कि एंड वक्त पर सीता ने मुझे पिंडदान कर दिया। इस पर राम आश्वस्त हुए, लेकिन तीनों गवाहों द्वारा झूठ बोलने पर सीता जी उनसे क्रोधित हो गई और उन्हें श्राप दिया कि फाल्गुन नदी से कहा कि जा, तेरा नाम सिर्फ नदी रहेगा, लेकिन तुझ में पानी कभी नहीं रहेगा। इस कारण आप भी जानते होंगे कि फाल्गुन नदी आज भी गया में सूखी ही रहती है। गाय को श्राप दिया गया कि तू पूज्य होकर भी लोगों का झूठा खाएगी और केतकी के फूल को श्राप दिया गया कि तुझे पूजा में कभी नहीं चढ़ाया जाएगा। वट वृक्ष को सीता माँ ने आशीर्वाद दिया कि उसे लंबी आयु की प्राप्ति होगी और दूसरों को छाया प्रदान करेगा तथा पतिव्रता स्त्रोत्र स्मरण करके अपने पति की दीर्घ आयु की कामना करे। यही कारण है कि गाय को आज भी झूठा खाना पड़ता है। केतकी के फूल को पूजा से दूर रखा जाता है। फाल्गु नदी के तट पर जल नहीं है। सीता कुंड में पानी के अभाव में सिर्फ बालू या रेत में पिंडदान किया जाता है। दोस्तों, शास्त्रों के मुताबिक गाय माता में सारे देवी देवता निवास करते हैं। तैंतीस कोटि देवी देवता और पितृ का निवास होता है। अगर आप किसी भी मंदिर में नहीं जा सकते हैं, पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, कहीं जाकर ग्रह दोषों का उपाय नहीं कर सकते हैं, तो आप गाय को एक रोटी जरूर खिलाएं। हमेशा कहते हैं कि पहली रोटी गाय को अगर आप खिलाते तो आप दुनिया के सारे सुखों को प्राप्त कर सकते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि रसोई में पहली रोटी जो भी बने गाय को दे देनी चाहिए। हर रोज गाय को एक रोटी देने से आपके जीवन के सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं। खाना बनाते वक्त हमेशा पहली रोटी गाय के लिए निकाल दें। इसके बाद ही परिवार के सभी सदस्यों के लिए आपको रोटी सेकनी चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि गाय को उस रोटी में थोड़ा सा हल्दी मिला दे। इससे गाय को रोटी खिलाने के अपार फल प्राप्त होता है। अगर गुरुवार का दिन हो तो एक लोई ले ले, सने हुए आटे की लोई बना ले और उसमें हल्दी मिलाकर गाय को खिला दे। आपके जीवन में शुद्धता आती है, वैभव आता है, धन संपत्ति तथा शक्ति का वास होता है। आप जो भी हासिल करना चाहते हैं जिंदगी में तो आप देखेंगे कि आपको मिनटों में हासिल हो जाता है। दोस्तों, इसी तरह से आपको नमक का एक उपाय बताते हैं। नमक क्या है? नमक के बिना तो हमारा स्वाद अधूरा है और साथ ही साथ अगर हम नमक ना हो हमारे जीवन में तो स्वादहीन हो जाता है। जितना हम खाने में नमक को जरूरी मानते हैं उतना ही ज्योतिष में नमक को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है और इसे कर्ज की वस्तु माना गया है। किसी का नमक खाने का अर्थ क्या होता है? उसका कर्जदार होना। आपने तो सुना ही होगा नमक का कर्ज अदा करना है। इसलिए अगर आप जीवन को सुगम बनाना चाहते हैं, सरल बनाना चाहते हैं, तो नमक का एक आसान सा प्रयोग आपको आज हम बताएंगे। आप देखेंगे कि इतने पॉजिटिव परिणाम आपको मिलेंगे और यह उपाय इतना आसान है कि इसके लिए आपको अतिरिक्त मशक्कत करने की जरूरत नहीं है। बस आपको अपने घर में बनी सबसे पहली रोटी लेनी है, उस पर थोड़ा सा नमक रख दें। दोस्तों, अब आप पूछेंगे कि कौन सा नमक रखें, तो सबसे बेस्ट है आप सादा नमक, डेली वाला नमक, सस्ता नमक जो भी है आप रख लें। काला नमक नहीं रखना है आपको, सफेद नमक ही रखना है। तो नमक रख ले और फिर उस रोटी को किसी कपिला गाय को आपको दे देना है। कपिला गाय यानी सफेद रंग की गाय को आपको खिला देना है। अगर आपको कपिला गाय यानी कि सफेद गाय नहीं मिलती है तो आप ये रोटी किसी भी गाय को खिला दें। आपको बता दें कि ये उपाय आपकी हर समस्या को जड़ से दूर कर देगा।
चाहे आपके घर में कोई बड़ी कलह हो, कोई पारिवारिक वाद विवाद हो, इस उपाय को करके आपके घर में सुख का वास होने लगता है। जो भी धन की कमी हो, बच्चों की पढ़ाई हो, करियर में सफलता हो, सभी मुश्किलें आपके जीवन से दूर होने लगती हैं। लेकिन गाय को रोटी देखते वक्त मन में ऐसा कोई भाव न लगा कर रखें कि हम रोटी खिलाते हैं या हम बहुत बड़े दानी हैं, अन्यथा इस स्थिति में फल की प्राप्ति नहीं होगी। ऐसे अपूर्ण माना जाता है। बुरे भाव से गाय को रोटी देने से बुरा ही फल प्राप्त होता है। गाय को रोटी खिलाने से बरकत के अलावा आप देखेंगे कि धन संपत्ति में दिनों दिन बढ़ोतरी होने लगेगी और आपके घर में ग्रह दोषों से आपको मुक्ति मिलती है। अगर आपके घर में धन की कमी है तो आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों, ये था गाय से जुड़ा उपाय जो आपको इस चंद्र ग्रहण पर जरूर करना चाहिए। तो आइए अब आपको बताते हैं उन खुशकिस्मत और भाग्यशाली राशियों के बारे में जिनके इस चंद्र ग्रहण पर किस्मत चमकने वाली है। दोस्तों, तुला राशि वालों के लिए ये चंद्र ग्रहण बहुत लकी साबित होगा। इस राशि के लोग जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान खोजने में सफल होंगे। कमाई के नए रास्ते खुलेंगे जो लंबे समय तक आपने धन लाभ देंगे। व्यापारियों की नई ढील से उन्हें फायदा मिलेगा। शिक्षा के क्षेत्र में थोड़ी मेहनत करने पर अच्छी सफलता प्राप्त कर सके। कुंभ राशि चंद्रग्रहण का दिन कुंभ राशि वालों के लिए शुभ फलदायी होगा। किसी पुराने निवेश से धन लाभ होने की संभावना बन रही है, जिससे बैंक बैलेंस में बढ़ोतरी होगी। नौकरी के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। वहीं नौकरी पेशा जातकों को अधिकारी को का साथ मिलेगा। काम की सराहना होगी जो आपके करियर के लिए फायदेमंद होगी। बिजनेस में आर्थिक लाभ होगा। कन्या राशि, इस चंद्र ग्रहण पर मां लक्ष्मी का विशेष आशीर्वाद कन्या राशि पर बरसेगा। आपकी झोली अब खुशियों से भर जाएगी। आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा और आपका जीवन सुखमय होगा। आपको मित्रों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। नौकरी में पदोन्नति एवं वेतन वृद्धि के योग है। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए इस बार का चंद्रग्रहण बेहद शुभ रहेगा। व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। घर परिवार में शांति बनी रहेगी। ऐसे कार्य जो सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। बिजनेस को लेकर यात्रा सफल होगी। लंबे समय तक इससे लाभ की संभावना है। नौकरी या फिर पढ़ाई के लिए विदेश जाने के रास्ते खुलेंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।